तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अनलिमिटेड pdf फाइल हम कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आप कोई भी विषय में अगर आप pdf फाइल चाहते हैं, वो pdf फाइल इंटरनेट से डाउनलोड करना चाहते हैं, तो दोस्तों आप अनलिमिटेड pdf फाइल कंटेंट कहां से डाउनलोड कर सकते हैं, कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो सारा जानकारी दोस्तों मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो दोस्तों इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिए, देखते रहिए और सीखते रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel edtech Mitra. तो चलिए डाउनलोड करते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको गूगल में टाइप करना है pdf ड्राइव, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैंने पहले ही सर्च किया था, ठीक है, pdf ड्राइव। उसके बाद दोस्तों ये जो फर्स्ट वेबसाइट आपको दिख रहा है pdfdrive.com, आप इस पर चले जाएंगे। यहाँ से दोस्तों आप अनलिमिटेड जो है free pdf file download कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है साइन इन, आप इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। साइन इन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आपका अकाउंट बना हुआ है तो आप यहाँ पे ईमेल आईडी डालेंगे, यहाँ से पासवर्ड डालेंगे और साइन इन कर लेंगे। दोस्तों अगर आप इस वेबसाइट को पहली बार यूज कर रहे हैं तो यहाँ पे दोस्तों आपको जो है अकाउंट क्रिएट करना होगा, ठीक है। दोस्तों मेरा इस वेबसाइट पे पहले से अकाउंट बना हुआ है तो मैं अपना लॉगिन आईडी से इसे साइन इन करता हूँ। उसके बाद कुछ फाइल आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों हमने यहाँ पे अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड एंटर कर लिया है। अब मैं यहाँ साइन इन पे क्लिक कर लेता हूँ और जैसे दोस्तों मैं साइन इन पे क्लिक करूँगा तो इसमें मैं लॉगिन हो जाऊँगा। जैसे दोस्तों आप इसमें लॉगिन होंगे तो यहाँ पे आपका नाम शो करने लगेगा। जो नाम आपका ईमेल आईडी में है वो नाम दोस्तों आपको यहाँ पे शो करने लग जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर ऑफ फाइल कितनी है, ठीक है। इतने तरह के pdf फाइल आप यहाँ से डाउनलोड कर पाएंगे। जैसे कि दोस्तों मुझे जो है एक्सेल का नोट्स डाउनलोड करना है, ठीक है। ये वेबसाइट दोस्तों टीचर्स और स्टूडेंट की हेल्प के लिए बनाया गया है। अगर आपको किसी भी सही पर बुक चाहिए या pdf चाहिए, वो सारा चीज़ दोस्तों आप यहाँ से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों मुझे एक्सेल का नोट चाहिए, EXCEL, ठीक है। यहाँ पे हमने सिर्फ एक्सेल लिखा, सर्च आइकन है, इस पर क्लिक करके मैं एक्सेल वर्ड को सर्च कर लूँगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप फिल्टर आइकन देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ एनी लैंग्वेज, आपको किस लैंग्वेज में नोट्स चाहिए वो आपको यहाँ से सर्च कर लेना है। जैसे कि दोस्तों मुझे हिंदी में चाहिए तो यहाँ से मैं हिंदी सेलेक्ट कर लूँगा, ठीक है। अब अगर हिंदी में एक्सेल का नोट्स अवेलेबल होगा तो यहाँ पे मुझे शो कर देगा। उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, ठीक है। आप इस पर राइट क्लिक करके ओपन न्यू टैब में जाएंगे।
ठीक है। और दूसरा है दोस्तों एम एस एक्सेल किया है। चलिए मैं इन दोनों को न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ। न्यू टैब में ओपन करने के लिए दोस्तों इस पर आप राइट क्लिक करेंगे, open link in new tab पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये दोस्तों क्या होगा कि न्यू टैब में ओपन हो जाएगा और ये एड्स वगैरह आ रहे हैं तो ये मैं यहाँ से क्लोज कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है सेव टू ड्राइव, यहाँ पे जैसे हम क्लिक करेंगे दोस्तों तो ये जो है हमारे google drive में सेव हो जाएगा, ठीक है। और अगर आप इसकी प्रीव्यू देखना चाहते हैं तो यहाँ प्रीव्यू पे क्लिक करके आप इसकी प्रीव्यू देख सकते हैं कि इसके अंदर जो है कंटेंट किस तरह का है, ठीक है। यानी ये कंटेंट आपके काम का है भी या नहीं है, तो पहले आप इस चीज़ की प्रीव्यू देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये सारा चीज़ दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये सारा चीज़ जो है दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे फाइल मेन्यू, फाइल मेन्यू के बारे में सारा चीज़ दिया हुआ है कि न्यू का मतलब क्या होता है, open, close, save, save as, ये सारा चीज़ जो है यहाँ पे अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है। तो आप इस तरह से जो है एक्सेल के नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। पहला तो ये हो गया। दूसरा चलिए मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ एक्सेल क्या है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो इसे मैं डाउनलोड कर लूँगा। लेकिन दोस्तों आप डाउनलोड करने से पहले जो है एक बार प्रीव्यू ज़रूर देखें कि उसके अंदर जो भी चीज़ें लिखा हुआ है, यानी जो भी कंटेंट है वो आपके काम का है या नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि फाइल जो है सिंक हो रहा है, ठीक है, और थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो यहाँ पे कह रहा है ट्राई अगेन, ट्राई अगेन पे हम क्लिक करेंगे। अगर दोस्तों बार बार इसी तरह का आ रहा है तो आप इस तरह से क्लोज करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे लिखा हुआ है सेव टू माई ड्राइव, आप सेव टू माई ड्राइव पे जैसे क्लिक करेंगे तो ये आपके ड्राइव में जो है डाउनलोड हो जाएगा। देखिए ये मेरे ड्राइव में जो है डाउनलोड हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है क्विक डाउनलोड, आप क्विक डाउनलोड पे क्लिक करके जो है इसे क्विकली डाउनलोड कर सकते हैं अपने पीसी में। यहाँ पे देखिए क्विक डाउनलोड पे जैसे हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे हमारे लैपटॉप में ये डाउनलोड हो गया है। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ ओपन लिखा हुआ है, ओपन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए दोस्तों ये नोट्स जो है हमारे पीसी में डाउनलोड हो गया है, ठीक है। अब हम जो है इसे अच्छे से एक्सेस कर सकते हैं, इस pdf को पढ़ सकते हैं, ठीक है। एम एस एक्सेल क्या है? एम एस एक्सेल एक सॉफ्टवेयर है जिसे माइक्रोसॉफ्ट द्वारा डिजाइन किया गया है, निर्मित किया गया है। इस तरह से ये सारा चीज़ जो है एक्सप्लेन किया गया है। यहाँ पे कुछ जो है स्क्रीनशॉट के माध्यम से सारी चीज़ों को आपको अच्छे से समझाया गया है, ठीक है। दोस्तों और भी अगर कुछ भी यहाँ से डाउनलोड करना हो तो आप यहाँ पे बस आसानी से आप उस बुक को सर्च करेंगे, जैसे N C E R T math, ठीक है, एनसीईआरटी मैथ यहाँ से मैं सर्च कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए मैथ कई तरह के आ गए, क्लास नाइन का मैथ आ गया, मैथ क्लास सिक्स का आ गया, मैथ्स ट्वेल्व का आ गया। ठीक है, यहाँ पे आप किसी भी जो है क्लास का मैथ्स डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ से जो है लैंग्वेज सेलेक्ट करेंगे, तो यहाँ पे मेरा ऑलरेडी हिंदी सेलेक्ट है। ठीक है, तो यहाँ से मैं कोई भी मैथ को भी डाउनलोड करके दिखाता हूँ, जैसे class nine mathematics NCERT text book, इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरह का आएगा। इससे पहले दोस्तों आपको जो है google drive में इसे सेव करना होगा। ठीक है, यहाँ पे क्लिक करेंगे पहले तो ये जो है हमारे google drive में सेव होगा। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है क्विक डाउनलोड्स, आप इस पर क्लिक करेंगे तब जा कर के ये जो है आपके पीसी में डाउनलोड होगा। ठीक है, और अगर प्रीव्यू देखना चाहते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करके इसके प्रीव्यू भी देख सकते हैं। ओके, ये डाउनलोड हो गया है, तो चलिए मैं यहाँ से इसे ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये का तो देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे हमने जो है क्लास नाइन का जो है मैथ डाउनलोड कर लिया है। ओके, तो इस तरह से दोस्तों ये pdf drive dot com बहुत ही हेल्पफुल वेबसाइट है। I hope कि दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें। दोस्तों अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, क्योंकि दोस्तों मैं एजुकेशनल और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड इस तरह की जानकारी अपने चैनल पर लेकर के आता रहता हूं। तो दोस्तों मिलता हूं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्यूटोरियल में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।